Hello students, welcome to knowledge etude maths. आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं class tenth RS Aggarwal new edition chapter three pair of linear equations in two variables exercise three E से question number four five and six. Question four में कह रहा है the sum of two numbers is one thirty seven and their difference is forty three, find the numbers. दो नंबर है जिनका सम वन थर्टी सेवन है और उनका डिफरेंस फोर्टी थ्री है, तो वो नंबर्स क्या होंगे? तो हम मान लेते हैं कि वो दो, दो नंबर्स हमारे एक्स और वाई है। So let the numbers x, first number x and second number y. तो अब हमसे कहा है कि इनका जो सम है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, जो इनका सम है एक्स और वाई का वो है वन हंड्रेड थर्टी सेवन और जो इनका डिफरेंस है एक्स माइनस वाई का वो है फोर्टी थ्री। अब इनको हम सॉल्व कर लेते हैं इक्वेशन फर्स्ट और सेकेंड को। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो वाई से कैंसिल हो जाएगा, एलिमिनेशन सॉल्व करेंगे तो टू एक्स हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा seven three zero carry one, four three seven और एट, ये हो जाएगा वन हंड्रेड एटी, यानी कि इसको कैंसिल करेंगे तो नाइन्टी। सो एक्स की वैल्यू आ गई हमारी नाइन्टी। अब इस वैल्यू को इक्वेशन वन में पुट कर देते हैं। बाई फर्स्ट ये हो जाएगा x plus y is equal to one hundred thirty seven, sorry one thirty seven, तो ये ninety plus y is equal to one hundred thirty seven, so y is equal to one hundred thirty seven minus ninety, that is ये हो जाएगा हमारा सेवन और ये हो जाएगा हमारा फोर्टी सेवन। तो वाई की वैल्यू आ गई फोर्टी सेवन। तो आप देख सकते हैं नाइन्टी और फोर्टी सेवन यही हमारे क्या है, दो नंबर्स हैं जिनको आप जब ऐड करेंगे ना तो वन थर्टी सेवन ही आएगा और जब इनको आप माइनस करेंगे तो वहाँ पे फोर्टी थ्री ही आएगा। आप सॉल्व करके इनको क्रॉस चेक करके देख भी सकते हैं। तो इसको लिख लेते हैं हम, therefore, the, sorry, therefore the numbers कितने हो गए हमारे नाइन्टी एंड फोर्टी सेवन, क्योंकि ये एक्स और वाई है, यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर। सो ये था क्वेश्चन फोर। क्वेश्चन फाइव को भी सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन फाइव में कहा है कि find two numbers such that the sum of twice the first and thrice the second is ninety two and four times the first exceeds seven times the second by two. इसको थोड़ा सा समझना पड़ेगा। हमसे कहा है कि दो नंबर हमें फाइंड करना है जिसमें जो हमारा सम है यानी जो एडिशन है किसका, twice the first, first number का जो ट्वाइस कर देंगे एंड उसके बाद सेकेंड नंबर को जब हम थ्राइस कर देंगे, दोनों को जब हम ऐड करेंगे तो वो 92 आना चाहिए। इसके बाद हमें अगर उनका हम फर्स्ट नंबर से जो है एक्सीड कर रहा है सेवन टाइम्स सेकेंड नंबर, और वो भी अगर हम उसको फोर टाइम्स कर देंगे बाई टू, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा स्टेटमेंट्स को लिख के सॉल्व करेंगे तो ज़्यादा आपको समझ में आएगा क्लियरली। तो आप पहले लेट कर लेते हैं कि इसमें जो नंबर्स हैं हमारे वो एक्स एंड वाई है, ऐसे करके लेट कर लेते हैं। सो लेट कर लेते हैं कि let the, let the first number be x and second number be y, ठीक है।
अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन फर्स्ट वाला शायद आपको समझ में आ रहा होगा इसने क्या कहा है, समझिए। कह रहा है इसने कि ट्वाइस द फर्स्ट, तो फर्स्ट को ट्वाइस कर दिया मैंने एंड सम कर दिया, sum of thrice the second, तो सेकेंड को थ्राइस कर दिया एंड इज कितना है, 92 है। फिर से देखिए यहाँ पे sum of the twice of the first, first का twice and thrice of the second, यानी सेकेंड का थ्राइस, इसका कितना सम है, 92 है। इसे इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं। सेकेंड क्वेश्चन में क्या बोला है, फोर टाइम्स, क्या करना है, फोर टाइम्स द फर्स्ट। सबसे पहले समझते हैं फोर टाइम्स द फर्स्ट, यानी फर्स्ट का फोर टाइम्स, फर्स्ट क्या है, एक्स है, उसका four times the first exceeds seven time, seven time exceeds कर रहा है द सेकेंड, जो सेकेंड है वो सेवन टाइम्स एक्सीड कर रहा है, कि सेवन टाइम एक्सीड्स कर रहा है एंड उसके बाद बाई टू कितना एक्सीड कर रहा है, टू एक्सीड कर रहा है। फिर से देखिए कह रहा है four times the first, first वाले का फोर टाइम्स एक्सीड कर रहा है, कितना एक्सीड कर रहा है, seven times the second by two, मतलब सेकेंड एक्सीड कर रहा है सेवन टाइम्स किससे, ये हमारा फर्स्ट वाला, ठीक है। तो फर्स्ट वाला जो है वो चार गुना करने पे सेकंड वाले के टू से एक्सीड कर रहा है सेवन टाइम्स, तो ये हो जाएगा हमारा सेकंड पार्ट। अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं इक्वेशन को। तो अब हमारा क्या है यहाँ पर एक्स एंड वाई के टर्म्स में है, तो उसे हम ऐसे x four x minus seven y is equal to two कर लेती हूँ, ये इक्वेशन सेकेंड हम मान लेते हैं, ठीक है, ये वाला इक्वेशन रहने देते हैं। तो अब ये हमारा टू एक्स है, ये हमारा प्लस थ्री वाई है। अब इसमें एक काम करते हैं, इसमें हम सेवन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसमें हम थ्री से, इसके कोफिशिएंट से और इसके कोफिशिएंट से। सो देयरफॉर ये हो जाएगा हमारा इक्वेशन क्या बन जाएगा, सेवन टू ज़ा फोर्टीन एक्स माइनस प्लस सेवन थ्री ज़ा twenty one y is equal to nine to ज़ा फोर्टीन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन कैरी वन, और उसके बाद ये हो जाएगा नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, और उसके बाद ये हो जाएगा हमारा सिक्सटी थ्री और वन, ये हो गया सिक्सटी फोर, ठीक है, और सिक्सटी फोर हो गया। और इसके बाद यहाँ देखते हैं हमारा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एक्स हो जाएगा माइनस सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन वाई हो जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा सिक्स और ये twenty six x is equal to is equal to six और ten zero carry one carry one, ये हो जाएगा फाइव, यानी कि सिक्सटी फाइव। तो अब ये थर्टीन के टेबल से कैंसिल हो रहा है, थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स, थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव, टू से कैंसिल होगा ट्वेंटी फाइव, तो x is equal to twenty five, x की वैल्यू आ गई ट्वेंटी फाइव, इसे इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर लेते हैं।
यहाँ लिख लेते हैं by equation first. Equation first क्या है हमारी, two x plus three y is equal to ninety two है। तो two into twenty twenty five plus three y is equal to ninety two, three y is equal to ninety two minus fifty, twenty five to the fifty, तो three y is equal to two और ये फाइव नाइन में से फोर माइनस फाइव माइनस करेंगे फोर, फोर्टी टू, तो ये हो जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा twelve, y is equal to fourteen, y की वैल्यू फोर्टीन और एक्स की वैल्यू ट्वेंटी फाइव, यानी कि फर्स्ट नंबर हमारा क्या है ट्वेंटी फाइव और सेकंड नंबर हमारा क्या है फोर्टीन है। तो इन दोनों नंबर्स को जब आप करेंगे इस टाइप की वैल्यूज़ में पुट करके तो यही आएगा आपका, यहाँ पे इधर नाइन्टी टू आएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो ये इक्वल आएगा। सो, यहाँ पे क्या हो जाएगा, द फर्स्ट नंबर हो जाएगा x is equal to twenty five and second number y is equal to twenty, y is equal to fourteen. ये आंसर हो गया। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स को भी सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन सिक्स में कह रहा है find two numbers such that the sum of thrice the first and second is one forty two and four times the first exceeds the second by one hundred thirty eight. Question five के जैसा ही है। इसमें कह रहा है दो नंबर हैं जिनमें सम करने पर क्या करना है, thrice of first and second number को, एंड सेकेंड नंबर है उस फर्स्ट को थ्राइस करना है और सेकेंड को ऐसे रहना है, उसको सम कर देंगे तो वन फोर्टी टू। इसके बाद फोर टाइम्स करना है फर्स्ट का जो कि सेकेंड नंबर से one hundred thirty eight, thirty eight exceed कर रहा है। तो बहुत ईजी है, लेट कर लेते हैं कि फर्स्ट नंबर एक्स और सेकेंड नंबर वाई है। तो फर्स्ट नंबर एक्स है, सेकेंड नंबर वाई है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इसमें क्या कहा है कि जो हमारा फर्स्ट है, ठीक है, तो मतलब फर्स्ट का अगर थ्राइस है तो उनको जब हम सेकंड से सम कर रहे हैं तो वन हंड्रेड फोर्टी टू हमको मिल रहा है। इसे हम इक्वेशन फर्स्ट बनाते हैं। उसके बाद जो हमारा फर्स्ट है वो उसे हम क्या कर दे रहे हैं, जो हमारा फर्स्ट है वो उसका मतलब four times the first, first का फोर टाइम्स, फर्स्ट का फोर टाइम्स एक्सीड कर रहा है। कितना एक्सीड कर रहा है, सेकेंड से वन थर्टी एट एक्सीड कर रहा है, second the by one thirty eight, second number से one hundred thirty eight eight exceed कर रहा है हमारा फर्स्ट वाले का फोर टाइम्स, ठीक है। तो इसे हम इसको four x minus y is equal to one hundred thirty eight कर देते हैं तो ज़्यादा ईजी हो जाएगा। इक्वेशन फर्स्ट और सेकेंड से, ठीक है, by first and second. First क्या है, three x plus four y is equal to one hundred forty two है, ये हो जाएगा four x minus y is equal to one hundred thirty eight. इसको हम ऐड करेंगे तो कैंसिल हो गया, ये हो गया seven x is equal to eight two ten zero carry one seven और थ्री, फोर थ्री सेवन और एट, ये हो जाएगा टू हंड्रेड एट्टी, तो ये हो जाएगा फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, तो ये हो जाएगा सॉरी सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो ये हो जाएगा हमारा x is equal to forty. तो एक्स की वैल्यू आ गई फोर्टी, इसे इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर लेते हैं तो वाई की वैल्यू आ जाएगी। So by equation first, equation first हमारी क्या है, three x plus y is equal to one hundred forty two. ये हो जाएगा three into forty plus y is equal to one hundred forty two. तो y is equal to one hundred forty two minus four three ज़ा ट्वेल्व, वन हंड्रेड ट्वेंटी। ये हो जाएगा हमारा टू और टू ट्वेंटी टू। तो वाई की वैल्यू आ गई हमारी ट्वेंटी टू। सो एक्स की वैल्यू आ गई हमारी फोर्टी और वाई की वैल्यू आ रही ट्वेंटी टू, यानी कि फर्स्ट नंबर हमारा क्या है फोर्टी और सेकंड नंबर हमारा क्या है ट्वेंटी टू है। सो, जो फर्स्ट नंबर है वो x is equal to forty and second number y is equal to twenty two. This is your answer. ये ये था question number four, five and six. तो इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching.